मेरे प्यारे विद्यार्थियों, छुटियों के दिनों में आपने परियतन के लिए सोचाई होगा। बहुत कम लोग हैं जो विदेश जाते हैं लेकि जादा तर लोग अपने अपने राज्यों में पाच दिन साथ दिन कहीं चले जाते हैं कुछ लोग अपने राज्यों के बाहर जाते हैं पिछली बार भी मैंने आप लोगों से आगरह किया था कि आप जहां जाते हैं वहां से फोटो अपलोड कीजिए और मैंने देखा कि जो काम टूरिजम डिपार्टमेंट नहीं कर सकता जो काम हमारा कल्चरल डिपार्टमेंट नहीं कर सकता जो काम राज्य सरकार ने, भारत सरकार नहीं कर सकती हैं, वो काम देश के करोडों करोडों ऐसे प्रमासियों ने कर दिया था, ऐसी जगहों के फोटो अफलोड किये गए थे, कि देकर के सच्विच में अनंद होता था, इस काम को हमें आगे बढ़ाना है, इस बार भी कीजिए लेकिन इस बार उसके साथ कुछ लिखी है, सिर्फ फोटो नहीं, आपकी रचनात्मक जो प्रवृत्ती हैं उसको प्रगट कीजिए, और नई जगह पर जाने से, देखने से बहुत कुछ शिखने को मिलता है, जो चीज़े हम क्लास्रूम में नहीं सीख पाते हैं, जो हम पर और नई जगहों के नएपन का अन्भो होता है, लोग, भाशा, खानपान, भाके, रहन सेहन, नजाने क्या क्या देखने को मिलता है, और किसे ने कहा है, अ ट्राविलर, बिदाउट अब्जर्वेशन, इजे बर्ड, बिदाउट बिंग्स, शौके दिदार है अगर, तो देखने के लिए निकल बड़ो, चीवन भर देखते ही रहोगे, देखते ही रहोगे, कभी मन नहीं बरेगा, और मैं तो भागेशाली हूँ, मुझे बहुत ब्रहमण करने का अवसर मिला है, जब मुख्यमंत्री नहीं था, प्रधानमंत्री नहीं था, और आपी की तरह बड़ी ताकत होती है, और अब भारत की युवकों में प्रवास में सहस जूडता चला जा रहा है, जिग्या सा जूडती चली जा रही है, पहली की तरह वो रटे रटाए, बने बनाए, उसी रूट पर नहीं चला जाता है, वो कुछ नया करना चाहता है, नया देखना चाह मैं कॉल इंडिया को एक विशेज बढ़ाई देना चाहता हूँ, वेस्टन कॉल फिल्ट्स लिमिटेड, डव्ल्यू सी एल, नागपुर के पास सावनेर, जहां कॉल माइन्स है, उस कॉल माइन्स में उन्हों ने एको फ्रेंडली माइन टूरिजम सर्कीट डवलप किया है, आम तोर पर हम लोगों की सोच हैं कि कॉल माइन्स याने दूरी रहना, वहां के लोगों की तश्वीरी जो हम देखते हैं तो मैं लगता है वहां जाने जैसे क्या होगा, और हमारी यहां तो कहावत भी रहती हैं, कोहले में हाथ काले, लोग यहीं दूर भागते हैं, लेकिन उसी कोहले को टूरिजम का डेस्टिनेशन बना देना और मैं खुश हूँ कि अभी अभी तो ये शुरूरात हुई है और अब तक करीब करीब दसजार से जादा लोगों ने नाकपूर के पास साउनेर गाउं के निकट ये इको फ्रेंडली माइन टूरिंजम की मुलगात की है ये अपने आप में कुछ नया देखने का आउसर देती है मैं आशा करता हूँ कि इन चुटियों में जब प्रवास पर जाएं तो स्वच्चता में आप कुछ योगदान दे सकते हैं क्या इन दिनों एक बात नजर आ रही है भले वो कम मात्रा में हो अभी भी आलोचना करनी है तो अवसर भी है लेकिन फिर भी अगर हम ये कहें कि एक जागरुकता आई है टूरिजम प्लेसिस पर लोग स्वच्चता बनाय रखने का प्रयास कर रहे हैं ति हो रहा है आप भी एक टूरिस्ट के नाते हैं टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर स्वच्चता उस पर आप बल दे सकते हैं क्या मुझे विश्वास है मेरे नवजवान मुझे इसमें जरूर मदद करेंगे और ये बास हैं कि टूरिजम सबसे ज़ादा रोजगार देने वाला छेतर है गरिब से गरिब व्यक्ति कमाता है और जब टूरिस्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर जाता है गरीब टूरिस्ट जाएगा तो भी कुछ तो लेगा अमीर होगा तो ज्यादा खर्चा करेगा और टूरिजम के द्वारा बहुत रोजगार के संभावना है बिश्व की तुलना में भाड़ टूरिजम में भी बहुत पीछे है लेकिन हम समासो करोड देशवासी हम ताय करें कि हमें अपने टूरिजम को बल देना है तो हम दुनिया को आकरशित कर सकते हैं बिश्व के तूरिजम के बहुत बड़े हिस्से को हम हमारी आकरशित कर सकते हैं और हमारे देश के करोडों करोडों नौजवानों को नए रोजगार के अफसर उपलब्त करा सकते हैं सरकार हो, संस्ताय हो, समाज हो, नागरीक हो हम सबने मिलकर के करने का ये काम है आईए हम उस दिशा में कुछ प्रहास करें मेरे युवाद दोस्तों छुटियां ऐसे ही आके चली जाए ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती आप भी इस दिशा में सोचिए क्या आपकी छुटियां, जिन्दिकी के महत्वपुन वर्ष और उसका भी महत्वपुन समय ऐसे ही जाने दोगे क्या मैं आपको सोचने के लिए एक विचार रखता हूँ क्या आप छुटियों में एक हो अपने विक्तित्व में एक नई चीज जोड़ने का संकल्प ये कर सकते हैं क्या अगर आपको तैरना नहीं आता है तो छुटियों में संकल्प कर सकते हैं मैं तैरना सीख लू साइकल चलाना नहीं आता है क्या छुटियों में ताई कर लो साइकल चलाओं आज भी मैं दोंगली से कॉंप्यूटर को टाइप करता हूं कि मैं टाइपिंग सीख लूँ हमारे व्यक्तित्व के विकास के लिए कितने प्रकार के कौशल्य है क्यों नो उसको सीखें क्यों नो हमारी कुछ कमियों को दूर करें क्यों नो हम अपनी शक्तियो में इजाफा करें आप सोचिए और कोई उसमें कोई बहुत बड़े क्लासिस चाहिए कोई ट्रेनर चाहिए बहुत बड़ी फीस चाहिए बड़ा बजीर चाहिए ऐसा नहीं है आप अपने अगल बदल में भी मान लिए आप तैय करें कि मैं वेस्ट में से बेस्ट कुछ देखिये और उसमें से बनाना शुरू कर दीजिए आपको आनद आएगा शाम होते होता कि देखिये ये कुडे केचरे में सापने क्या बड़ा दिया आपको पैंटिंग का शौक है आता नहीं है और शुरू कर दीजिए ना आ आजाएगा आप अपने चित्टियों का समाएं अपने व्यक्तित्व के विकास के लिए अपने पास कोई एक नए हुनर के लिए अपने कोशल विकास के लिए अवश्र करें और अंगिनत क्षेत्र हो सकते हैं जरूरी नहीं है कि मैं जो गिना रहा हूं वोई क्षेत्र हो सकते हैं और आपके व्यक्तितों की पहचान उससे और उससे आपका आत्मविश्वास इतना बढ़ेगा इतना बढ़ेगा एक बार देख रीचे और जब छुटियों के बाद स्कुल में वापिस जाओगे और अपने साथियों को वोग मैंने तो छुटियों में य सीखा बताएंगे ना इस वार मन की बात में माई गौव और कई सुझावाए मेरा नाम अभी सतुर्वेजी है नमस्तित रभान मंत्री जी आपने पिछले गर्मियों की सुट्यों में बोजा की सेडियों को भी गर्मियों लगती है तो हमें एक बैतन में पानी रखकर रखन चाहिए जिससे चेडियां आकर पानी पीए मैंने ये काम किया और मुल्य को आनंद आया इसी बाहने में भी बहुत सारे चेडियों से दोस्ति हो वेई मैं आपसे बिंसी करता हूँ कि आपके स्कार्य को वापिस मन की बात में धराए धन्यवाद मेरे प्यारे देशवासियों मैं अभी चतुरवेदी एक बालक का आभार वेक्त करना चाहता हूँ उसने मुझे फोन करके एक अच्छा काम याद करवा दिया पिछली बार तो मुझे याद था और मैंने कहा था कि गर्मियों के दिनों में पक्षियों के लिए अपने घर के बाहर मिट्टी के बरतन में पानी रखे अभी ने मुझे बताया कि वो साल भर से इस काम को कर रहा है और उसकी कई चीडिया उसकी दोस्त बन गई है हिंदी की महान कभी महादेवी वर्मा पक्षियों को बहुत प्यार करती थे उन्होंने अपनी कविता में लिखा था तुझको दूर न जाने देंगे दानों से आंगन भर देंगे और होज में भर देंगे हम मीठा मेठा ठंडा पानी आईए महादेवी जी की इस बात को हम भी करें मैं अभी को अभिननन में देता हूँ और आभार भी वेक्ट करता हूँ तुमने मुझे बहुत महतोफ़न बात याद कराई मैसूर से शिल्पा कुके कि उन्होंने एक बड़ा सम्वेदय से मुद्दा हम सब के लिए रखा है उन्होंने कहा कि हमारे घर के पास दूद बेचने वाले आते हैं अकबार बेचने वाले आते हैं पूस्मेन आते हैं कभी कोई बरतन बेचने वाले वहां से गुजरते हैं कपड़े बेचने वाले गुजरते हैं क्या कभी हमने उनको गर्मियों के दिनों में पानी के लिए पूछा है क्या कभी हमने उसको पानी उफर किया है क्या शिल्पा में आपको बहुत आभारी हूं आपने बहुत संवेदे शिल्विषय को बड़े सामान ने सरल तरीके से रख दिया ये बस अहीं है बहुत छोटी होती है लेकिन गर्मी के बीच अगर पोस्ट में घर के पास आया और हमने पानी पिलाया खितना अच्छा लेगेगा उसको खर भारत में तो इस ववाव है ही है लेकिन शिल्पा मैं आभारी हो कि तुमने इन चीजों अबजर किया